हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इंटीग्रेशन एक्सरसाइज 7.8 का क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं क्या है। Evaluate the following definite integral as limit of sum. अब देखो क्वेश्चन को यहाँ पे स्पेशली मेंशन कर दिया कि जो आपको इंटीग्रेशन करना है वो लिमिट ऑफ सम से करना है। तो आपको फॉर्मूला पता है, इंट्रोडक्शन के अंदर अच्छे से समझाया है, वो वीडियो जरूर देखिए। आई बटन पे भी आपको इंट्रोडक्शन की वीडियो मिल जाएगी। देखो क्या क्वेश्चन दे रखा है, इंटीग्रेशन ए टू बी, ये लोअर लिमिट या अपर लिमिट, फंक्शन दे रखा है एक्स डी एक्स, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है। सबसे पहला काम क्या होता है हमारा, N H is equal to किसके होगा, बी माइनस ए के, पता है आपको। तो यहाँ पे एन एच की value B upper limit minus lower limit, यहाँ पे तो बी और ए ही दे रखे हैं तो बी माइनस ए ही रह जाएगा हमारा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर्मूला पुट करेंगे अपना, क्या है, limit h approaches to zero h of f of a, फिर प्लस में f of a plus h, फिर प्लस में f of a plus two h चलता है, और इस तरीके से चलते चलते हमारा क्या आ जाएगा, f of a plus n minus one into h. ज्यादा टर्म लिखने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही फॉर्मूला याद रखो। अब हमें क्या करना है, हमें f of a, f of a plus h और f of a plus n minus one h find out करना है बच्चों, ठीक है। हमें फंक्शन क्या दे रखा है वो देख लो, एफ एक्स जो है हमारा वो एक्स के इक्वल है, यहां से f x equal to x है। अब मुझे अगर एफ ऑफ ए निकालना है, एफ ऑफ ए मतलब एक्स की जगह मुझे क्या पुट करना पड़ेगा, ए पुट करना पड़ेगा, तो यहां पे एक्स की जगह पुट कर दूंगा मैं ए। अब मैं निकालता हूं f of a plus h, तो f of a plus h किसके इक्वल हो जाएगा, मतलब एक्स की जगह ए प्लस एच पुट कर दूंगा, तो ये आ गया ए प्लस एच। ये निकालना है मुझे f of a plus n minus one into h, तो ये क्या हो जाएगा मेरा, एक्स की जगह इसको डायरेक्टली पुट कर दूंगा a plus n minus one into h. इसमें तो कोई घबराने की जरूरत है ही नहीं, सिंपली आप इसको इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा, इन वैल्यूज को हमें उठा के इस फॉर्मूले के अंदर पुट कर देना है। तो देखते हैं भाई पुट करके क्या बनता है। Limit h approaches to zero h into f of a की जगह क्या आ जाएगा एक्स, फिर f of a plus h की जगह क्या आ जाएगा मेरा, ये ये आ जाएगा मेरा ए, फिर प्लस में आगे चलते एफ ऑफ ए आया है, ये तो एक्स तो आएगा ही नहीं भाई, एफ ऑफ ए की जगह हमने ए पुट करना है, ये नहीं आएगा। A plus f of a plus h की जगह ए प्लस एच, फिर प्लस में ऐसे चलते चले जाओ, f of a plus n minus one h की जगह a plus n minus one into h, ये आ गया या नहीं आ गया, पुट कर दी सारी वैल्यूज अपने फॉर्मूलेज की। नेक्स्ट टाइम में देखते हैं, limit h approaches to zero H into, यहां पे देखो a है, ये भी a है, सभी के अंदर a आएगा, कितने टाइम्स होगा, n टाइम्स। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, a plus a plus a, ये हो जाएगा मेरा डायरेक्टली a मल्टीप्लाई n, लिखा जा सकता है या नहीं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जैसे मान लो हर एक में पार्ट में वन दे रखा हो, one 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 one, तो उसको कितने टाइम्स लिखा जा सकता है, n times, a multiply n लिखा गया। फिर उसके बाद प्लस में यहां पे क्या बच गया मेरे पास, h बच गया, फिर टू एच आ गया, फिर थ्री एच आ गया, फिर इस तरीके से चलता चला जाएगा और लास्ट में क्या आ जाएगा, n minus one into h. समझ में आ गई बात, क्लियर है? ये पता लग गया होगा a मल्टीप्लाई n कैसे लिखा गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जितने टाइम्स भी कोई टर्म का सम दे रखा हो तो उसको हम n मल्टीप्लाई a करके लिख देते हैं, ठीक है। आगे आओ, limit h approaches to zero, h into ये क्या हो गया ए एन प्लस में यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास, h कॉमन ले लिया, अंदर क्या हो गया one plus two plus three और प्लस में up to n minus one. अभी मैंने इंट्रोडक्शन के अंदर फॉर्मूला बताया था n माइनस वन टर्म का सम किस तरीके से निकलेगा हमारा, वो देख लेते हैं क्या होगा। Limit h approaches to zero, h के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, ए एन एच हो जाएगा या नहीं। फिर प्लस में ये h इंटू एच क्या हो जाएगा, इसको h इंटू एच ही रखो अभी, ठीक है, क्यों रख रहा हूं वो भी समझा दूंगा। यहाँ पे one plus two plus three plus up to n minus one का सम निकालना है हमें। अगर यहाँ पे n होता तो हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला होता है n into n minus one by two, O n into n plus one by two. अब n माइनस वन का है तो n की जगह n माइनस वन पुट कर दो, तो यहाँ पे मेरा जो फॉर्मूला बन जाएगा वो क्या आ जाएगा, n into n minus one by two. ये सम आ गया मेरा डायरेक्टली। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिख देंगे यहाँ पे, आ जाओ भाई, limit h approaches to zero, यहां पे क्या आ गया ए एन एच प्लस में h की एक n के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एन एच, एक h को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एन एच माइनस एच और बाय में टू, ये हो जाएगा। यानी मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि मेरे पास देखो एन एच की वैल्यू पता है मुझे, N H equal to B minus A है, इसलिए मैंने इसको एन एच की फॉर्म में ही रखना पसंद किया, ठीक है। पता लग गया कैसे क्यों किया। आगे चलो, limit h approaches to zero, N H की value b minus a put कर दो, यहां पे a into b minus a, फिर प्लस में यहां पे b माइनस ए इंटू में b माइनस ए और माइनस में h और divide by two. N H की जगह हमने क्या पुट कर दिया, b माइनस ए को पुट कर दिया और कुछ भी नहीं किया है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहां पे एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, limit इस लिमिट को छोड़ दो अभी, इसको इससे मल्टीप्लाई कर लो क्योंकि h की वैल्यू जीरो पुट कर देंगे यहाँ पे, तो हमारा ये क्या हो गया, जीरो हो गया। हमारे पास जो टर्म बची उसको सिंप्लीफाई करके लिखना अब हमें। H की वैल्यू जीरो पुट होने के बाद हमारे पास क्या बचा, ये ध्यान से देख लो, a into b minus a plus में b minus a into b minus a मतलब b minus ए का स्क्वायर डिवाइड बाय टू, ये बच गया या नहीं। इसको सिंप्लीफाई कर लो एलसीएम लेके, टू एलसीएम आ गया, ये क्या आ गया two into a b minus a, और इसको b minus ए का होल स्क्वायर ओपन कर दो, b square plus a square minus में टू ए बी। ठीक है, इसको भी थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं, टू की टू ए की अंदर मल्टीप्लाई करेंगे टू ए बी माइनस में टू ए स्क्वायर प्लस में b square plus a square minus का टू ए बी और डिवाइड बाय टू। देखो टू ए बी से टू ए बी कट गया, माइनस के टू ए स्क्वायर में से ए स्क्वायर गया तो हमारा क्या हो गया, b square minus a square by two. ये आ गया मेरे पास आंसर। समझ में आ गई बात? ये जो आंसर आया है मेरा वो आ गया लिमिट एज ए सम। ठीक है, इसको आइडेंटिफाई करना चाहते हो आप, चेक करना चाहते हो सर मेरा ठीक आया या नहीं आया, वो देख लो कैसे करते हैं। यहां पे आ जाओ, x का डायरेक्ट इंटीग्रेशन कर दो, एक्स स्क्वायर बाय टू हो गया या नहीं हो गया, और लिमिट कहां से कहां है, a से b। लिमिट पुट कर दो, पहले अपर लिमिट b पुट करेंगे तो बी स्क्वायर बाय टू, फिर लोअर लिमिट पुट करेंगे माइनस में ए स्क्वायर बाय टू, और ये किसके इक्वल है, b square minus a square by two के ही तो इक्वल है। देखो कितना छोटा सा इंटीग्रेशन था इसका, but limit as a sum से कितना बड़ा क्वेश्चन हो गया। समझ में आ गया होगा क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर। चैनल को सब्सक्राइब करना है, ऐसे ही वीडियोज आपको मिलती रहेंगी, आप भी चैनल को सपोर्ट करते रहिए। Evaluate the following definite integral as a limit of sum. हमें यहाँ पे इंटीग्रेशन दे रखा है और लिमिट ऑफ सम से हमें इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करना है, तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल वे से देखेंगे कैसे करेंगे। हमें यहाँ पे लिमिट दे रखी है बच्चों जीरो टू फाइव और x प्लस वन हमें फंक्शन दे रखा है, इसका integration with respect to x करना है। सबसे पहले देखो यहाँ पे इसको कंपेयर कर लो सिंपल, हाँ a to b f x d x से, ऐसे ही होता है हमारा फंक्शन जो हमने सीखा है लिमिट ऑफ सम का। ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे जीरो, बी की वैल्यू क्या है फाइव, और फंक्शन जो है हमारा एफ एक्स इक्वल टू क्या है एक्स प्लस वन। ठीक है, दूसरा हमें क्या करना होता है, एन एच की वैल्यू निकालनी होती है। N H is equal to क्या होता है, बी माइनस ए के इक्वल, तो यहाँ पे एन एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी माइनस ए, बी की वैल्यू क्या है फाइव माइनस जीरो, तो एन एच इक्वल टू किसके आ गया फाइव के। इसको ब्रैकेट के अंदर ले लो क्योंकि ये बहुत ज्यादा यूजफुल है। अब आ जाओ अपने फॉर्मूले के अंदर। फॉर्मूला क्या होता है हमारा, limit h approaches to zero h into f of a plus में f of a plus h फिर प्लस में f of a plus two h होता है, इस तरीके से चलता जाता है। F of a plus n minus one into h, ये हो गया मेरा फॉर्मूला। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, इसके अंदर वैल्यूज पुट करेंगे सारी की सारी, तभी हमारा क्वेश्चन हो पाएगा। तो सबसे पहले देखो एफ ऑफ ए की वैल्यू चाहिए, वो कैसे निकलेगी। हमारे पास एफ एक्स दे रखा है भाई, फंक्शन है हमारा एक्स प्लस वन, मुझे चाहिए एफ ऑफ ए की वैल्यू। तो पहले एफ ऑफ ए की वैल्यू देख लो क्या होगी। एफ ऑफ ए, ए की वैल्यू क्या है हमारी जीरो, तो जीरो पुट करेंगे यहाँ पे, तो जीरो प्लस वन कितना आ गया हमारा, वन आ गया। फिर हमें f of a plus h की चाहिए, ए प्लस एच, ए की वैल्यू जीरो प्लस एच, तो हमें फंक्शन में एच पुट कर देना, तो ये आ गया एच प्लस वन। फिर f of a plus n minus one into h की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ पे ए की जगह तो जीरो हो गया, n minus one into h बच गया, यहाँ पे पुट कर दो n minus one into h और प्लस में वन। सारी वैल्यूज आ गई हमारे पास। अब इनको उठा के फॉर्मूले के अंदर पुट कर लो भाई, तो देखते हैं क्या आया। Limit h approaches to zero h into f of a क्या आया था हमारा, मतलब एफ ऑफ ए का मतलब एफ ऑफ जीरो वन आया था, वन आ गया। उसके बाद फिर नेक्स्ट आया था हमारा एच प्लस वन, और फिर जो लास्ट टर्म आई है हमारी ये आई है n minus one into h plus one. अब ध्यान से देखोगे वन जो है हर एक टर्म के अंदर दे रखा है हमारा, तो उसको मैं क्या लिख सकता हूं, limit h approaches to zero h into n times है हमारा वन, तो वन मल्टीप्लाई एन या एन मल्टीप्लाई वन लिख देंगे। फिर प्लस में यहां पे क्या बचा एच, नेक्स्ट टर्म से क्या बचेगा टू एच, फिर क्या बचेगा थ्री एच, और लास्ट में क्या बचेगा हमारा यहां पे n minus one into h बच गया या नहीं। आगे आ जाओ नेक्स्ट स्टेप में, limit h approaches to zero h into यहां पे एन इंटू वन एन हो गया, फिर प्लस में एच कॉमन यहां पे क्या आ गया one plus two plus three और प्लस में up to n minus one terms का सम, ये आ गया या नहीं आ गया, ठीक है। अब इसके अंदर हम फॉर्मूला पुट कर लेते हैं, क्या हो जाएगा ध्यान से देख लो। Limit h approaches to zero, h के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो एन एच हो गया, फिर प्लस में एच इंटू एच रख लेंगे इसको, और one plus two plus three plus up to n minus one terms का सम किसके इक्वल हो गया हमारा, n into n minus one by two. Simplify करो आगे इसको, limit h approaches to zero, यहां पे एन एच प्लस में एक एच की एन से मल्टीप्लाई करेंगे एन एच, इस एच के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो एन एच माइनस एच और डिवाइड बाय टू, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था। अब एन एच की वैल्यू देखो क्या है हमारी, फाइव है, पुट कर दो यहां पे, तो क्या आ गया हमारा limit h approaches to zero Five plus five into five minus h divide by two. Limit h की वैल्यू जीरो पुट करेंगे, ये जीरो हो जाएगा, तो क्या आ गया मेरे पास फाइव प्लस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव बाई टू, टू फाइव जा कितना हो गया बच्चों टेन हो गया, टेन और ट्वेंटी फाइव कितना हो गया मेरा थर्टी फाइव बाई टू। ये आ गया मेरे पास answer. Evaluate the following definite integral as limit of sum. हमें क्या करना है, इसका इंटीग्रेशन करना है बाय लिमिट ऑफ सम से, ठीक है। ये चीज ध्यान रखनी है आपको, लिमिट ऑफ सम दे रखा है तो आपको लिमिट ऑफ सम का फॉर्मूला यूज करके करना है, अदरवाइज डेफिनेट इंटीग्रल को आप डायरेक्ट इंटीग्रेट भी कर सकते हैं अगर ये नहीं पूछ रखा है तो। कैसे करेंगे वो देखो ध्यान से, पहले इसको कंपेयर करो, हमारा क्या होता है integration limit a to b f x d x equal to क्या होता है limit h approaches to zero h of f of a, फिर प्लस में f of a plus h, और फिर क्या आता है हमारा प्लस में f of a plus two h, ऐसे ही चलता जाता है। और लास्ट जो टर्म आती है हमारी f of a plus n minus one into h, ये आती है हमारे पास, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, इन सारी टर्म्स को फाइंड आउट कर लेना है। एफ एक्स क्या दे रखा है हमें, एफ एक्स है हमारे पास एक्स स्क्वायर, ए की वैल्यू है हमारे पास टू, बी की वैल्यू है थ्री, और N H is equal to किसके होता है हमारा बी माइनस ए के। तो N H is equal to क्या आ गया यहाँ पे थ्री माइनस टू करेंगे और एन एच इक्वल टू क्या हो गया मेरा वन। ये चीज ध्यान रखनी है। ये चीजें फाइंड आउट कर ली। अब सारी चीजें निकालते हैं फॉर्मूले के अंदर। पहले f of a find out करते हैं हम। एफ ऑफ ए का मतलब क्या है, यहाँ पे ए की वैल्यू टू है तो एक्स की जगह टू पुट करेंगे। टू का स्क्वायर किया कितना आ गया, टू का स्क्वायर फोर हो गया हमारा। उसके बाद हम निकालेंगे यहाँ पे f of a plus h, मतलब f of two plus h, तो यहाँ पे एक्स की जगह पुट कर देंगे टू प्लस एच इसका होल स्क्वायर। फिर एफ ऑफ यहाँ पे ए प्लस टू एच है, मतलब टू प्लस टू एच निकाल लेंगे, तो वो किसके इक्वल हो जाएगा टू प्लस टू एच का होल स्क्वायर हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। इनको थोड़ा सा ओपन कर लेंगे बाद में। और अगर मान लो हम f of a plus n minus one into h find out करते हैं तो वो किसके इक्वल होगा, यहाँ पे two plus n minus one into h इसका होल स्क्वायर। ए की जगह आपको टू पुट करना है। क्लियर हो गई बात। अब इनको करते हैं अपने फॉर्मूले के अंदर पुट, तो देखते हैं क्या बना। Limit h approaches to zero h of f of a किसके इक्वल है फोर, प्लस में f of a plus h क्या है टू प्लस एच का होल स्क्वायर। इसको ओपन करके ही लिख लो बच्चों। टू का स्क्वायर क्या हो गया फोर, प्लस में एच स्क्वायर प्लस में टू टू जा फोर एच, फिर प्लस में क्या आ जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर प्लस में फोर एच स्क्वायर और फिर प्लस में क्या हो जाएगा एट एच। ऐसे ही चलता चला जाएगा। और यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास टू का स्क्वायर क्या आ जाएगा फोर, फिर प्लस में n minus one into h का होल स्क्वायर और यहां पे फिर क्या होगा, टू इन टू ए बी होता है तो टू टू जा four into n minus one into h, ये आ गया। ए प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन किया और कुछ भी नहीं किया है हमने। क्लियर? आगे आ जाओ। Limit h approaches to zero h of, ध्यान से देखो फोर इसमें भी है, इस टर्म में भी है, इस टर्म में भी, इस टर्म में भी, सभी टर्म में फोर है। कितने टाइम्स है? एन टाइम्स। तो इसको क्या लिखेंगे? Four into n. मेन चीज यही है समझने की, ठीक है। आगे आओ, प्लस में एच स्क्वायर की टर्म देखो इसमें भी है, इसमें फोर एच स्क्वायर है, आगे आएगा फिर यहां पे क्या आ जाएगा, स्क्वायर होती चली जाएगी टर्म, तो मतलब एच स्क्वायर कॉमन लेंगे तो यहां पे क्या आ गया, वन बचेगा, फिर यहां पे फोर आएगा, आगे फिर थ्री एच का स्क्वायर मतलब नाइन आएगा, इस तरीके से टर्म आएगी। और यहां पे लास्ट में क्या आ जाएगा हमारा एन माइनस वन का स्क्वायर। बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। ध्यान से देख लो, एन माइनस वन का स्क्वायर इससे आएगी, यहां से फोर, यहां से मेरा फोर आ गया, यहां से मेरा वन आ गया। उसके बाद हमारे पास क्या आ गया, फोर एच है, एट एच है, ऐसे ही फिर ट्वेल्व एच आएगा, फिर सिक्सटीन एच आएगा, ऐसे। यहां से एच कॉमन ले लिया, यहां पे क्या बचेगा मेरे पास, ध्यान से देखो, एच नहीं फोर एच कॉमन लेते हैं। फोर एच कॉमन लेंगे तो यहाँ पे वन बच गया, यहाँ पे टू आ जाएगा, फिर थ्री आ जाएगा। यहां से हमने फोर एच कॉमन लिया तो लास्ट टर्म से देखो फोर एच, तो यहां पे क्या बचेगा, एन माइनस वन। ये बात समझ में आई या नहीं आई, दोबारा समझाऊंगा, चिंता मत करो। देखो फोर, देखो पहले फोर कितने टाइम्स है हमारा, एन टाइम्स है, तो यहाँ पे फोर इंटू एन ले लिया हमने, ठीक है। देखो कैसे है, ये तो फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, यहाँ पे एन माइनस वन टाइम्स हो गया, ये भी तो काउंट होगा, तो एन टाइम्स हो गया हमारा फोर, तो फोर एन हो गया। फिर उसके बाद एच स्क्वायर कॉमन लिया यहां से, तो यहां पे बच गया वन, यहां से एच स्क्वायर कॉमन लिया फोर, इससे अगली टर्म में नाइन आ जाएगा, और यहां से एच स्क्वायर कॉमन लेंगे तो एन माइनस वन का स्क्वायर हो गया। ये भी समझ में आ गया सर। फिर फोर एच वाली टर्म फोर एच कॉमन ले लिया, यहां पे बच गया वन, यहां पे आ जाएगा टू, फिर आ जाएगा थ्री, फिर आ जाएगा फोर, ऐसे ही यहां पे लास्ट में क्या आ जाएगा, फोर एच कॉमन लेने के बाद एन माइनस वन। कोई दिक्कत नहीं है। अब इनके फॉर्मूले आपको पता है, वो हमने पुट करने और कुछ भी नहीं करना है। चलो भाई पुट कर लेते हैं। यहाँ पे क्या आएगा, limit h approaches to zero h of ये फोर एन रहेगा हमारा, फिर प्लस में यहां पे one plus four plus n into n minus one का स्क्वायर, स्क्वायर वाली टर्म का सम जो निकालते हैं हम कैसे निकलेगा, एच स्क्वायर इंटू यहां पे एन माइनस वन का सम निकाल रहे हैं, ध्यान रखना जो हमने फॉर्मूला पढ़ा है, ये वन प्लस में फोर को क्या लिख देंगे टू का स्क्वायर, नाइन को क्या लिख देंगे थ्री का स्क्वायर, स्क्वायर वाला फॉर्मूला यूज करना है आपको। एन की जगह आपको एन माइनस वन पुट करना है, तो क्या बन जाएगा ये मेरे पास n minus one into n into two n minus one और डिवाइड बाय सिक्स। फिर प्लस में यहां पे क्या है मेरे पास फोर एच, One plus two plus three up to n minus one terms का सम निकालना है। एन की जगह आपने एन माइनस वन पुट करना है, तो क्या बन जाएगा n into n minus one by two, ये बन गया। समझ में आ गया, क्लियर है? कैसे बना ये चीज भी बता देता हूं एक बार। अगर मेरे पास ऐसे सीरीज दे रखी हो one square plus two square plus three square और प्लस में एन स्क्वायर तक, तो इनका सम जो होता है वो क्या होता है, n into n plus one two n plus one divide by six. अब यहां पे देखो इस क्वेश्चन में कहां तक सीरीज है, एन माइनस वन तक, एन माइनस वन तक है ना, तो आपको एन की जगह बस एन माइनस वन पुट करना है। ये फॉर्मूला बन गया, यही लिखा है मैंने यहां पे, ये लिखा हुआ। उसके बाद यहां पे आ जाओ, ये one plus two plus three up to, अगर ऐसे हो वन प्लस टू प्लस थ्री और प्लस में अप टू एन टर्म्स, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, n into n plus one by two होता है। मुझे चाहिए एन माइनस वन तक, तो यहां पे भी एन की जगह आप एन माइनस वन पुट कर दो, यहां माइनस वन पुट करोगे तो माइनस से माइनस, तो n into n minus one by two बन गया। अब आ गया होगा समझ में, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए I think. अब इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, कैसे करेंगे देखो, h को अंदर मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे हम, क्योंकि हमारे पास nh की वैल्यू पता है ना, तो h को अंदर मल्टीप्लाई कर लो। H की इससे मल्टीप्लाई की तो क्या बन गया मेरे पास, limit h approaches to zero, ये बन गया फोर एन एच। फिर प्लस में इस h को एक इसके साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे और एच स्क्वायर को दो बार इनके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। देखो ध्यान से, एक h को इससे मल्टीप्लाई की तो क्या बन गया ये एन एच माइनस एच, इस एच स्क्वायर को एच इंटू एच लिख देंगे एक बार इससे मल्टीप्लाई, और एक एच की इससे multiply two n h minus h और डिवाइड बाय सिक्स। फिर इधर आ जाओ भाई, एक एच की इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो गया प्लस में एन एच, फोर बाहर रहेगा हमारा, और फोर एच की इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ये ये फोर एन एच हो गया इंटू में ये आ जाएगा मेरे पास n h minus h by two, ये आ गया। अब h की लिमिट पुट कर दो, सबसे पहले एन एच की वैल्यू पुट करो, क्या आया limit h approaches to zero, यहां पे फोर मल्टीप्लाई वन हो गया, इसमें पुट करो, यहां पे वन पुट करेंगे तो ये क्या आ गया मेरे पास प्लस में वन माइनस एच, फिर यहां पे मल्टीप्लाई में वन, यहां पे टू मल्टीप्लाई वन करेंगे two minus h divide by six, फिर प्लस में यहां पे फोर की वन से multiply four into one minus h और डिवाइड बाय टू, ये आ गया मेरे पास। इसको भी सिंप्लीफाई कर दो एच की लिमिट पुट करके, एच की जगह जीरो पुट कर देना, फोर वन जा फोर हो गया, प्लस में यहाँ पे हमने एच को जीरो पुट किया तो वन इंटू वन वन हो गया, फिर टू से मल्टीप्लाई टू आ गया टू बाय सिक्स, फिर प्लस में यहाँ पे एच की जगह जीरो पुट करेंगे फोर वन जा फोर बाय टू करेंगे तो टू आ गया, two by one by three आ गया। इसको सिंप्लीफाई कर लो, फोर और two six, six plus one by three कितना हो गया नाइनटीन बाय थ्री, ये आ गया मेरे पास आंसर।
Evaluate the following definite integral as limit of sum. हमें यहाँ पे एक डेफिनेट इंटीग्रल का क्वेश्चन दे रखा है, उसको हमें लिमिट ऑफ सम से सिंप्लीफाई करना है। तो कैसे करेंगे देखो ध्यान से। सबसे पहले हमें क्या दे रखा है, वन टू फोर लिमिट दे रखी है, फंक्शन हमारा x square minus x d x दे रखा है। तो यहाँ पे पहले बेसिक फॉर्मूला जो है हमारा लिमिट ऑफ सम का वो लिख लेंगे। क्या है, limit a to b, function हमारा f x d x equal to किसके इक्वल होता है, limit h approaches to zero h of f of a, फिर प्लस में f of a plus h, फिर प्लस में इस तरीके से चलते जाएंगे और प्लस में f of a plus n minus one into h, ये फॉर्मूला होता है। ठीक है, अब इसको कंपेयर करके हम निकालेंगे। यहाँ पे ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू हमारे पास क्या है, फोर है। तो N H is equal to किसके होता है, बी माइनस ए के। तो क्या आ जाएगा, N H is equal to यहाँ पे फोर माइनस वन मतलब थ्री आ गया, मतलब N H is equal to क्या आ गया, थ्री। ये वैल्यू आपको निकाल के यहाँ पे ब्रैकेट में लिख लेनी है क्योंकि इसी का यूज होगा हमारा लास्ट में। एन एच की वैल्यू आ गई। अब हमें f of a, f of a plus h, f of a plus n minus h, one h, इन सब की वैल्यू चाहिए। तो कैसे निकलेगी, यहाँ पे सबसे पहले एफ एक्स लिखेंगे हम। फंक्शन क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स दे रखा है। हमें चाहिए एफ ऑफ ए, ए का मतलब वन, एफ ऑफ ए का मतलब वन ही तो है, ए की वैल्यू वन। तो हम यहाँ पे फंक्शन में वन पुट कर देंगे। वन का स्क्वायर माइनस वन कितना आ गया मेरे पास, जीरो आ गया। बट आपको ध्यान क्या रखना है, इस तरीके के क्वेश्चन में आपको इसको सिंप्लीफाई करके नहीं लिखना है, वन का स्क्वायर माइनस वन जीरो लिख दें, इसको ऐसे की ऐसे छोड़ के रखो क्योंकि ये फॉर्मूला बनाने में हेल्प करेगा हमारा। वन का स्क्वायर माइनस वन हो गया। फिर हमें क्या करना है, f of a plus h मतलब f of one plus h की वैल्यू निकालनी है। तो यहां पे पुट कर दो वन प्लस एच का स्क्वायर फिर माइनस में वन प्लस एच। ऐसे ही हमें f of a plus n minus one h इसकी वैल्यू निकालनी है, तो f of one plus n minus one into h की वैल्यू यहां पे पुट कर दो, तो क्या आएगा one plus n minus one into h इसका स्क्वायर और माइनस में one plus n minus one into h. आपको करना क्या है, एक्स की जगह ये पुट कर देना है बस इस फंक्शन के अंदर आ गई वैल्यूज। अब इसको अपने क्वेश्चन के अंदर पुट कर लो, देखते हैं क्या बनता है। क्वेश्चन के अंदर पुट करेंगे इसमें तो देखो क्या आया, limit h approaches to zero h of f of a की जगह क्या आ जाएगा मेरा वन स्क्वायर माइनस वन, फिर प्लस में f of a plus h की जगह क्या आएगा मेरा ये वाला, यहां पे क्या है वन प्लस एच का स्क्वायर और माइनस में वन प्लस एच, इस तरीके से चलता जाएगा। और लास्ट टर्म क्या आ जाएगी मेरी one plus n minus one into h इसका स्क्वायर और माइनस में one plus n minus one into h, ये आ जाएगी। इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बस हमने इसके इनको क्या किया अपने फॉर्मूले के अंदर उठा के पुट कर दिया। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, limit h approaches to zero H of, यहां पे देखो स्क्वायर वाली टर्म को देखना है मेन, तो हमें पहले स्क्वायर वाली टर्म है, इसको अब यहां पे लिख दो बेशक वन का स्क्वायर वन माइनस वन क्या हो गया हमारा जीरो प्लस में वन प्लस एच का होल स्क्वायर अगर मैं ओपन करता हूं यहां पे तो क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर वन प्लस में एच स्क्वायर प्लस में टू एच, फिर माइनस में वन प्लस में एच। ठीक है, आगे आ जाओ, ऐसे सिंप्लीफाई होता चला जाएगा, इस तरीके से ही इसको सिंप्लीफाई करेंगे। यहां पे क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर वन प्लस में n minus one into h का होल स्क्वायर और फिर प्लस में twice of n minus one into h और माइनस वन माइनस में n minus one into h. यहाँ पे a माइनस बी का होल स्क्वायर लगाया, ए ये है बी ये है, थोड़ा सा ध्यान से करना है। अब इसके अंदर आओ, limit h approaches to zero h into, यहां पे देखो माइनस वन से वन कट जाएगा, इसमें भी वन से माइनस वन कट जाएगा, ये कटते चले जाएंगे। एक तो यहां पे एच स्क्वायर आएगा तो एच स्क्वायर कॉमन, अंदर क्या आएगा, यहां पे एच स्क्वायर कॉमन लेंगे वन, अगली टर्म में हमारे पास क्या आ जाएगा फोर, अगली टर्म में नाइन आ जाएगा और यहां पे हमारे पास क्या आ जाएगा एन माइनस वन का स्क्वायर, अगर एच स्क्वायर को हम कॉमन लेते हैं तो। उसके बाद हमारे पास ये एच वाली टर्म बच गई, टू एच और एच है हमारे पास, ये क्या है हमारे पास यहाँ पे थ्री एच हो गया, टू एच और प्लस में एच, यहां पे माइनस आएगा, माइनस जाने के बाद अंदर टू एच में से एच गया, एच बच गया। यहां से हमने क्या ले लिया प्लस का एच कॉमन, टू एच में से एच गया, एच बचा, एच कॉमन ले लिया तो यहां पे वन आएगा, अगली टर्म में टू आएगा, फिर थ्री आएगा और यहां पे जाके हमारे पास क्या आ जाएगा एन माइनस वन आ जाएगा। ये चीज आ गई क्लियर, दोबारा समझ लो एक बार। ये तो हमारा जीरो हो गया, यहाँ पे इसका स्क्वायर ओपन कर लिया हमने, ये आ गया, फिर उसके बाद इसका स्क्वायर ओपन कर दिया, ये आ गया, वन से वन कट गया हमारा, पहली टर्म बच गई हमारे पास यहाँ पे एच स्क्वायर, आगे क्या आएगा फोर एच स्क्वायर, फिर आएगा नाइन एच स्क्वायर, यही चलता है हमारा। एच स्क्वायर कॉमन लिया, यहां से वन बच गया, अगले में से फोर आएगा, फिर एन आएगा और यहां से एन माइनस वन का स्क्वायर आ गया एच स्क्वायर कॉमन लेने के बाद। फिर बात करते हैं एच वाली टर्म की, टू एच में से एच गया, एच बचा, एच कॉमन ले लिया, यहाँ पे वन आ गया, अगली टर्म में टू आएगा, फिर थ्री आएगा और यहां से एन माइनस वन आ जाएगा। क्लियर हो गई बात, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, समझ में आ गया। अब इसको सिंप्लीफाई करना है, यहाँ पे यहाँ पे स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगाना है सम का और यहाँ पे सिंगल टर्म का सम का फॉर्मूला लगाना है, यहीं पे कर लेते हैं, आ जाएगा यहाँ पे। तो मेरे पास क्या आ गया, limit h approaches to zero h times of, ये इंटू में आएगा, यहां पे क्या है मेरे पास एच स्क्वायर, यहां पे स्क्वायर वाला फॉर्मूला जो इससे प्रीवियस क्वेश्चन में समझाया था, ध्यान से देख लेना कैसे यूज करते हैं, बार बार क्वेश्चन में कराऊंगा, लंबी वीडियो बन रही है। तो यहां पे मेरे पास क्या आ जाएगा n minus one into n into two n minus one by six, ये सम का फॉर्मूला हो गया इसका। फिर प्लस में h इंटू इस इन टर्म का सम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा n into n minus one by two.
आ गया। H के अंदर मल्टीप्लाई करो, ये h cube हो जाएगा, मतलब एक h की इससे, एक h की इससे, एक h की इससे, तीन h से हो जाएगी। तो यहां पे क्या हो जाएगा एन एच माइनस एच, ये हमारा एन एच, और तीसरे h से करेंगे तो two n h minus h by six. फिर प्लस में इस h के अंदर लेके जाएंगे, h इंटू एच दो एच हो गई, एक h की इससे करेंगे एन एच, एक h की इससे करेंगे तो n h minus h by two. Value put कर दो एन एच की वैल्यू क्या है थ्री, थ्री माइनस एच करेंगे, थ्री माइनस एच की वैल्यू जीरो, ये हो गया। फिर यहाँ पे थ्री, फिर यहाँ पे थ्री टू जा six minus zero by six, फिर प्लस में यहाँ पे three into three minus zero by two. Simplify कर लो यहाँ पे, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन थ्री जा कितना हो गया हमारा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर को हम अगर सिक्स से डिवाइड करें तो ये क्या आ गया नाइन, प्लस में थ्री थ्री जा nine by two, nine plus nine by two आ गया मेरे पास। नाइन प्लस नाइन बाई टू को सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आ गया ट्वेंटी सेवन बाई टू, क्योंकि टू नाइन जाए एटीन और नाइन ट्वेंटी सेवन बाई टू क्या हो गया मेरा answer. Evaluate the following definite integral as limit of sum. हमें यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है इंटीग्रेशन का और उसको आपको लिमिट ऑफ सम से सिंप्लीफाई करना है। यहाँ पे देखो लिमिट जो दे रखी है माइनस वन टू वन ई की पावर एक्स डी एक्स। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसको कंपेयर कर लेंगे अपनी बेसिक फॉर्म से। लिमिट क्या होती है a to b f x d x, यही होता है। अब इसके अंदर हम फॉर्मूला लगाएंगे, हमारा क्या होता है limit h approaches to zero h of, सबसे पहले क्या आता है एफ ऑफ ए, फिर प्लस में f of a plus h, फिर प्लस में f of a plus two h, इस तरीके से फॉर्मूला चलता है। और लास्ट में क्या आता है हमारा प्लस में f of a plus n minus one into h, ये फॉर्मूला होता है। अब यहां पे कंपेयर करो, ए की वैल्यू क्या है हमारे पास माइनस वन, बी की वैल्यू क्या है हमारे पास वन, और n h is equal to किसके होता है बी माइनस ए के। तो यहाँ पे n h is equal to क्या आ गया, बी की value one minus of minus one करेंगे तो क्या आ गया n h equal to two, क्योंकि एन एच का यूज होगा हमारा, पुट करना है लास्ट में। तो ये वैल्यूज आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लेनी है, फाइंड आउट कर लेनी है कि मतलब कौन कौन सी वैल्यू कैसे होगी, ठीक है। अब अपने फॉर्मूले के अंदर हमें क्या चाहिए, एफ ऑफ ए चाहिए, f of a plus h चाहिए, f of a plus two h चाहिए, इन सभी की वैल्यू चाहिए, तो वो निकाल लेते हैं। एफ एक्स देखो हमारा क्या है, ई की पावर एक्स। अब हमें सबसे पहले एफ ऑफ ए चाहिए, एफ ऑफ ए, ए की वैल्यू क्या है माइनस वन, तो एक्स की जगह माइनस वन पुट कर दो, ई की पावर माइनस वन हो गया। फिर हमें f of a plus h चाहिए, मतलब f of minus one plus h, तो यहां पे क्या हो जाएगा ई की power minus one plus h. F of a plus two h मतलब minus one plus two h चाहिए, तो ये क्या हो जाएगा ई की power minus one plus two h. और लास्ट में अगर मैं f of minus one plus n minus one into h की वैल्यू निकाल लूं तो वो क्या हो जाएगी ई की power minus one plus n minus one into h.
सारी वैल्यूज आ गई या नहीं आ गई आपके पास, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इन वैल्यूज को उठा के हम क्या करेंगे, अपने फॉर्मूले के अंदर पुट कर लेते हैं। चलो भाई पुट करते हैं, क्या आएगा, limit h approaches to zero h of f of a, f of a की वैल्यू क्या आई हमारी, e की पावर माइनस वन, फिर प्लस में इसकी वैल्यू क्या आई है, e की power minus one plus h, फिर इसकी वैल्यू क्या आई है हमारे पास, प्लस में e की power minus one plus two h, फिर प्लस में ऐसे ही चलता चला जाएगा, और इसकी वैल्यू क्या आई है, e की माइनस वन प्लस में n minus one into h. ये बात समझ में आ गई या नहीं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फॉर्मूले के अंदर जस्ट हमने वैल्यूज को पुट किया और कुछ भी नहीं किया। अब यहां देखो क्या नजर आ रहा है आपको, limit h approaches to zero h into, अगर इस सारे में से e की माइनस वन मैं कॉमन ले लेता हूं, ये ले लिया मैंने e की पावर माइनस वन कॉमन, तो मेरे पास क्या बच जाएगा, यहाँ पे वन बचेगा, यहाँ पे e की पावर h आ जाएगा, यहाँ पे e की पावर टू एच आ जाएगा, और लास्ट में जो आएगा मेरे पास e की power n minus one into h आ जाएगा। आ जाएगा या नहीं आ जाएगा? ये मेरे पास क्या बन गई, एक जीपी सीरीज। क्लास इलेवेंथ के अंदर हमने जीपी सीरीज का सम फाइंड आउट करना सीखा था, तो बस यहाँ पे उसका सम का फॉर्मूला लगाएंगे, बाकी कुछ भी नहीं करना क्वेश्चन में। तो क्या आ गया, limit h approaches to zero h into e की माइनस वन इंटू, यहां पे फॉर्मूला जो बनेगा मेरा क्या बनेगा, a इंटू आर की power n minus one upon में आर माइनस वन। ये एन टर्म्स का फॉर्मूला होता है सम निकालने का, जीपी का, तो वो फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो मेरे पास क्या बन जाएगा वो ध्यान से देख लो। ए क्या होती है हमारी first term, a equal to क्या होगा वन, आर क्या होता है कॉमन रेशो, वो किसके इक्वल होगी, e की पावर एच बाई वन करेंगे तो e की पावर एच। सारी वैल्यूज हो गई, पुट कर लो यहाँ पे। तो बाहर क्या आ गया, e की माइनस वन, ए की जगह वन इंटू आर की जगह e की पावर एच इंटू में एन, और माइनस में one by R minus one मतलब e की power h minus one. Value put कर दी, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं हम। Limit h approaches to zero और ये h को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा मेरे पास यहाँ पे e की minus one as it is, यहाँ पे इंटू में e की पावर एन एच है, एन एच की वैल्यू क्या थी टू, यहाँ पे पुट कर दो ई स्क्वायर माइनस वन और h अंदर मल्टीप्लाई आएगा तो h बाई ई की पावर h माइनस वन। ये बन गया या नहीं बन गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो limit h approaches to d zero है, इंट्रोडक्शन के अंदर बताया था मैंने h अपॉन ई की पावर h माइनस वन है तो उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, वन हो जाती है। तो मेरे पास जो लिमिट आ गया, सॉल्यूशन आ गया, वो क्या आ गया, e की माइनस वन इंटू ई की पावर टू माइनस वन, ये आंसर हो गया। और यहां पे लिख भी देंगे limit h approaches to zero है तो h बाई ई की power h minus one is equal to किसके होता है, वन के equal. Evaluate the following definite integral as limit of sum. हमें यहां पे क्या करना है, इस क्वेश्चन को, इंटीग्रेशन को लिमिट ऑफ सम से सिंप्लीफाई करना है। तो उसको करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले जो भी क्वेश्चन दे रखा है इसको स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर कर लो। A to b f x d x, यही होता है हमारा। और क्या होता है, limit h approaches to zero h into f of a, फिर प्लस में f of a plus h, फिर प्लस में f of a plus two h. ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है, बस टू एच तक। और लास्ट टर्म जो आती है हमारी f of a plus n minus one into h, ये हमारा फॉर्मूला होता है। ठीक है, अब इसके अंदर कंपेयर करो बच्चों, ए की वैल्यू क्या है हमारी जीरो, बी की वैल्यू क्या है फोर, तो N H is equal to किसके होता है बी माइनस ए के इक्वल, तो N H is equal to क्या आ गया मेरा फोर माइनस जीरो, मतलब N H equal to four आ गया। ये बात आ गई। यहां पे फंक्शन देखो हमारा क्या है, f x equal to x plus e की पावर टू एक्स, ये है या नहीं है। अब हमें f of a, f of a plus h, a, a plus two h और इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है बस, और उठा के उनको फॉर्मूले के अंदर पुट कर देना है। सबसे पहले फाइंड आउट करेंगे हम एफ ऑफ ए, ए की वैल्यू क्या है जीरो, मतलब एफ ऑफ जीरो निकालेंगे। तो यहाँ पे जीरो प्लस ई की पावर टू मल्टीप्लाई जीरो किया तो क्या आ गया यहाँ पे, ये जीरो हो गया, ई की पावर जीरो क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। फिर हमें f of a plus h की वैल्यू निकालनी है, मतलब जीरो प्लस एच की, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा मेरा एच प्लस ई की पावर टू एच। एक्स की जगह हमने जीरो प्लस एच पुट करना है, मतलब एच पुट कर दिया। फिर f of zero plus two h की निकालनी है, तो क्या आ गया मेरे पास टू एच प्लस में ई की पावर टू टू जा फोर एच हो जाएगा। ऐसे ही हम इसकी निकालेंगे f of zero plus n minus one into h की, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे x की जगह हमने क्या पुट करना है n minus one into h, तो n minus one into h और प्लस में e की power two into n minus one into h. सारी वैल्यूज निकल गई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इनको क्या करना है, अपने फॉर्मूले के अंदर पुट कर देना है बस, ये फॉर्मूला रहा। तो क्या आएगा, limit h approaches to zero h into f of a, f of a की वैल्यू क्या आई थी हमारी वन, प्लस में f of a plus h की वैल्यू क्या आई है हमारी एच प्लस ई की पावर टू एच, इसको ब्रैकेट में लेते चले जाओ। फिर हमारी टू एच प्लस ई की पावर फोर एच और फिर प्लस में लास्ट में क्या है हमारे पास n minus one into h plus में ई की power two into n minus one into h. ये वैल्यूज आई हैं, ये सारी की सारी हमने क्या कर दी अपने फॉर्मूले के अंदर पुट कर दी, बाकी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फिर देख लेते हैं इनमें से कॉमन क्या आ रहा है, कौन सी सीरीज हमारी फॉर्म हो रही है, बस वो देखना है। Limit h approaches to zero h into, ध्यान से देखो ये h है, ये टू एच है, फिर थ्री एच आएगा, फिर फोर एच आएगा, ऐसे आएगा। तो h कॉमन ले लिया, यहां से वन आ गया, यहां से टू आएगा, फिर थ्री आएगा और इस वाली से क्या आएगा हमारा एन माइनस वन आएगा, बन गई सीरीज। फिर प्लस में यहां पे क्या बच गया मेरा वन, फिर यहाँ पे e की पावर क्या है मेरे पास बच्चों, टू एच है। फिर e की पावर क्या है, फोर एच है। तो मतलब यहां से कुछ कॉमन आ रहा है आपका, नहीं आ रहा, देखते हैं क्या आता है। यहां पे क्या आ गया मेरे पास, फिर नेक्स्ट टर्म ये वन था, ये वन प्लस ई की पावर टू एच, फिर प्लस में ई की पावर फोर एच, और लास्ट में जो आएगा मेरे पास ई की power two into n minus one into h, ये आ गई। ये तो सिंपल सीरीज हो गई, ये हमारी क्या हो गई, जीपी सीरीज। बस इनको सिंप्लीफाई करना है अब। तो क्या आएगा, limit h approaches to zero h into h one plus two plus three plus up to n minus one, तो क्या हो जाएगा formula, n into n minus one by two, फिर प्लस में ये जीपी सीरीज हो गई। इस जीपी सीरीज के अंदर हमारी फर्स्ट टर्म क्या हो गई, वन, और आर क्या हो गया, ई की power two h, common ratio, मतलब यहाँ पे देखो second term divide by first term करेंगे, ई की पावर टू एच हो गया। तो मेरे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, ध्यान से देखो, ए इंटू ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन अपॉन इंटू में ई की power two h minus one upon में यहाँ पे क्या आ जाएगा, ई की power two h minus one. यहाँ पे साथ में एन भी आएगा, क्योंकि जो फॉर्मूला होता है हमारा, वो फॉर्मूला क्या होता है, ए इंटू आर की power n minus one upon में आर माइनस वन, यही होता है ना जीपी सीरीज का। तो यहाँ पे एन एच भी आएगा, ये आ गया मेरे पास। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, एच को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो limit h approaches to zero, यहाँ पे एच की मल्टीप्लाई होगी, एक एच की एन से, से एन एच इंटू इस एच की इससे करेंगे तो n h minus h divide by two plus में यहाँ पे ई की पावर क्या है मेरे पास, to N H, N H की वैल्यू क्या है फोर, फोर टू जा क्या हो जाएगा, ई की power eight minus one upon में ई की पावर टू एच और माइनस में वन, और इस एच के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटू में एच हो जाएगा। हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, इसको आगे देख लो। अब यहाँ पे एच की लिमिट पुट कर देंगे तो लिमिट क्या बन गया मेरे पास, एन एच की जगह four into four minus zero divide by two, फिर प्लस में इसको सेपरेट करके लिखो ई की power eight minus one, e की power eight minus one into में एच अपॉन ई की पावर टू एच माइनस वन। अब देखो बच्चों यहां पे एच है, यहां पे ई की पावर टू एच है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको वन बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई और टू से मैंने इसको क्या कर दिया, डिवाइड कर लिया। अब लिमिट जो है हमारी, limit h approaches to zero थी, ये कितना हो गया मेरा फोर फोर जा सिक्सटीन बाई टू मतलब एट आ गया, प्लस में ई की पावर एट माइनस वन, ई की power eight minus one by two into limit h approaches to zero, और ये क्या हो गया टू एच बाई ई की power two h minus one, ये किसके इक्वल हो जाएगा, वन के इक्वल। तो मेरा आंसर क्या आ गया, एट प्लस ई की power eight minus one by two.
ये मेरा क्या हो जाएगा सॉल्यूशन। ठीक है, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया होगा। यहाँ पे h अपॉन ई की पावर टू एच माइनस वन था, इसको हमें क्या बनाना पड़ेगा, जो भी ई की पावर है वही, तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से डिवाइड, ये सारा क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा वन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन बाई टू एट, प्लस में ई की पावर एट माइनस वन और यहाँ पे बाय में टू, और ये हो गया वन। तो मेरे पास आंसर आ गया एट प्लस ई की power eight minus one by two. इसको सिंप्लीफाई करना चाहें तो एट टू जा क्या हो जाएगा सिक्सटीन प्लस में ई की power eight minus one by two, तो क्या आ गया यहाँ पे सिक्सटीन में से वन गया फिफ्टीन प्लस ई की पावर एट बाई टू, ये आंसर हो गया। समझ में आ गया, क्लियर है क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे पूछिए, अदरवाइज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दे लेना बस, यहाँ पे पावर की माइनस नहीं है, ये नीचे ई की पावर एट माइनस वन है, बस ये चीज ध्यान रख लेना, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे पूछिए, अदरवाइज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.